साइटोलोजी या हिस्टो पेथलोजी रपोर्ट प्रिंट करने के लिए आप पहले पेशेंट का रेजिस्ट्रेशन करें रेजिस्ट्रेशन फॉर्म उपन करने के लिए रेजिस्ट्रेशन मेनू या रेजिस्ट्रेशन हाईपर लिंक पर क्लिक करें नए पेशन्ट का रेजिस्ट्रेशन करने के लिए एड न्यू बटन पर क्लिक करें मान लो आपको साइटोलोजी और हिस्टोपेथोलोजी इन्वेस्टिकेशन एड करना है साइटोलोजी इन्वेस्टिकेशन एड करने के लिए पहले साइटोलोजी ग्रुप सेलेक्ट करें साइटोलोजी ग्रूप के सभी टाइटल दाहिने साइट की टेबल में आ जाएंगे यहां से साइटोलोजी टाइटल सेलेक्ट करें FNAC with procedure टाइटल सेलेक्ट हो गया है फिर साइटोलोजी ग्रूप अनसेलेक्ट करें Histopathology Investigation एड करने के लिए पहले Histopathology ग्रूप सेलेक्ट करें Histopathology ग्रूप के सभी टाइटल दाइने साइट की टेबल में आ जाएंगे यहां से Histopathology टाइटल सेलेक्ट करें Histopathology Report टाइटल सेलेक्ट हो गया है अब Save बटन पर क्लिक करें Word Format Test Result लिखने के लिए और Report निकालने के लिए या तो Word Format Test Result बटन पर क्लिक करें या Test Result मेनू के Word Format Test Result सब मेनू पर क्लिक करें मैं Word Format Test Result बटन पर क्लिक कर रहा हूँ Word Format Test Result फॉर्म उपन हो गया है पहला दिखने माला इंवेस्टिगेशन साइटोलोजी ग्रूप का FNAC with Procedure है Default खाली टेस्ट रिजल्ट बदलने के लिए Edit बटन पर क्लिक करें Test Result लिखने के बाद Save बटन पर क्लिक करें Report देखने के लिए Print Report बटन पर क्लिक करें Report प्रिंट करने के लिए Printer आइकॉन पर क्लिक करें इस Report को बंद करें यहाँ Word Format Test Result फॉर्म में Histopathology टेस्ट में जाने के लिए Next बटन पर क्लिक करें Default टेस्ट रिजल्ट बदलने के लिए Edit बटन पर क्लिक करें Test Result लिखने के बाद Save बटन पर क्लिक करें Report देखने के लिए Print Report बटन पर क्लिक करें Report प्रिंट करने के लिए Printर आइकॉन पर क्लिक करें हूं ग्रिंट करें Read tuo हूं झाल झाल